hello guys, कैसे हो आप सभी? गाइस जैसे कि आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो, इस टाइम मेरे पास एक रेडमी का डिवाइस है जिसके अंदर मैं miui 14 को यूज़ कर रहा हूँ और मेरा जो डिवाइस है इसको मैंने मैजिस्क की हेल्प से रूट भी कर रखा है। मैं आप सभी को दिखा देता हूँ, ये देखिए मेरा जो डिवाइस है वो रूटेड है। तो गाइस अगर आपके पास कोई भी miui 14 वाला डिवाइस है जिसको अगर आपने रूट कर रखा है तो आज की इस वीडियो में मैं आपको तीन ऐसे magisk modules बताने वाला हूँ कमाल के, जिसकी हेल्प से आप अपने डिवाइस में जो एम आई वाई एक्सपीरियंस है उसको काफ़ी अच्छा कर सकते हो और आपको ये तीनों मैजिस्क मॉडल काफ़ी अच्छे भी लगने वाले हैं। तो गाइस चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं हमारी आज की इस वीडियो को। लेकिन अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा। गाइस आज की हमारी इस वीडियो का जो पहला मैजिस्क मॉड्यूल है वो एक boot animation magisk module है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जैसे कि आप जानते हो कि miui 14 है ये सारे मोबाइल से कॉपी करके बनाया गया है। जैसे कि जो थीम वगैरह है वो iOS जैसी है। हम हमारे डिवाइस को जितना भी यूज़ करते हैं हमें थोड़ा एप्पल जैसे एक्सपीरियंस देखने को मिलता है, लेकिन मोबाइल काफ़ी ज़्यादा लैग करता है और भी काफ़ी सारी बेकार चीज़ें हैं जो ये प्रमोशन वगैरह वो सैमसंग की तरह करते हैं। यानी कि जितनी भी कंपनीज हैं उनसे जो जो बातें इनको अच्छी लगती है वो सभी कॉपी कर लेते हैं। लेकिन इस miui की मुझे एक सबसे ख़राब बात क्या लगती है कि जब भी हम इस डिवाइस को रिबूट करते हैं तो हमें एक लोगो देखने को मिलता है मी का। अब भाई आप ही सोचो, सभी डिवाइस से सब कुछ कॉपी किया है तो लोगो सिर्फ इनका क्यों? तो हमारा पहला मैजिस्क मॉडल आपको ज़रूर यूज़ करना चाहिए। आपको क्या करना है, आपको हमारी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाना है। आपको हमारी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में इस मैजिस्क मॉडल का डाउनलोड लिंक देखने के लिए मिल जाएगा जिसका नेम है डायनेमिक ओएस। अब गाइस आपको क्या करना है, आपको सिंपली अपना जो मैजिस्क मैनेजर है उसको ओपन करना है। इस टाइम पे मैं मैजिस्क डेल्टा को यूज़ कर रहा हूँ, आप चाहो तो मैजिस्क टेबल को भी यूज़ कर सकते हो। मैं आपको दिखा देता हूँ। आपके पास इन दोनों मैजिस्क में से जो भी मैजिस्क को आपको सिंपली उसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ नीचे मॉड्यूल का ऑप्शन देखने को मिलता है, यहाँ पर जाना है। जो स्टेबल मैजिस्क है आपको यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलेगा इंस्टॉल फ्रॉम स्टोरेज। अगर डेल्टा है तो आपको यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलेगा इंस्टॉल फ्रॉम स्टोरेज। आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो मैजिस्क मॉड्यूल दिया है डायनेमिक ओएस वाला, आपको सिंपली उस पर क्लिक करना है कुछ इस प्रकार, जैसे कि आप सभी अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो। अब गाइस कुछ ही सेकंड्स के अंदर आपके डिवाइस में ये वाला मैजिस्क मॉड्यूल सक्सेसफुली इंस्टॉल हो जाएगा। अब आपको अपने डिवाइस को एक बार रिबूट कर देना है। अब गाइस आप थोड़ा चमत्कार देखना आपके डिवाइस में क्या होगा। तो चलिए अब हम थोड़ा वेट करते हैं और मैं आपको बताता हूं कि अब आपके डिवाइस के साथ क्या होगा। जैसे कि गाइस आप सभी अपने स्क्रीन पे देख सकते हो, सबसे पहले हमें रेडमी नाम लिखा हुआ आया, ये हमारे डिवाइस की स्प्लैश स्क्रीन है। अब हमारे डिवाइस की boot animation आएगी जो कि काफ़ी कमाल की होगी। तो आप जरा देखते रहिए स्क्रीन पे।
जैसे कि गाइस आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। अब देखिए डिवाइस बूट होने के नाम पे हमें सारी कंपनियों के नेम वगैरह देखने के लिए मिलेंगे। ये काफ़ी अच्छी बात है भाई, इसको ना boot animation होना भी चाहिए, क्योंकि अपना जो डिवाइस है उसमें जो सॉफ्टवेयर है, जो कंपनी कर रही है, सभी मोबाइल को कॉपी कर रही है, तो हमें ये वाली boot animation जरूर हमारे डिवाइस में इंस्टॉल करनी चाहिए। मतलब भाई जब हम सारे डिवाइसेस की चीज़ों को कॉपी करके यूज़ कर ही रहे हैं तो boot animation भी बतानी चाहिए ना कि सारे डिवाइस को कॉपी किया है। तो गाइस अगर आपको पहला magisk modules अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। अगर पहला magisk modules अच्छा नहीं लगा तो चलिए अब हम बात करते हैं हमारे दूसरे magisk modules के बारे में। तो गाइस चलिए मैं आपको सबसे पहले बताता हूँ कि हमारी आज की इस वीडियो का दूसरा magisk modules वर्क क्या करता है। तो जैसे कि मैं आप सभी को जो Telegram की एप्लीकेशन है वो ओपन करके दिखाता हूँ, तो आप सभी एक बार देखिए जो हमारी Telegram की एप्लीकेशन है, इस एप्लीकेशन के हमें नीचे पे यहाँ पे एक पिल देखने के लिए मिलता है और पिल के नीचे हमें यहाँ कुछ ब्लैक स्क्रीन देखने को मिलते हैं, यानी कि हमारी काफ़ी सारी जो एप्लीकेशंस है वो full screen पे वर्क नहीं करती। पिल के आसपास में हमें ब्लैक स्क्रीन देखने को मिलती है। अगर हमें इसे रिमूव करना है तो हमें सबसे पहले क्या करना है, सेटिंग्स के अंदर जाना है। सेटिंग्स के अंदर जाने के बाद हमें होम स्क्रीन में जाना है। यहाँ पर जाने के बाद हमें सिस्टम नेविगेशन में जाना है और इस ऑप्शन में जाने के बाद जो हाइड full screen इंडेक्टर है हमें इसे ऑफ कर देना है। जैसे हम इसे ऑफ कर देंगे तो हमारी जो एप्लीकेशन है वो full screen पे रन करना स्टार्ट कर देगी, जैसे कि आप सभी अपने स्क्रीन पे देख सकते हो। लेकिन इस चीज़ की एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम है जो कि मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, जैसे मैंने full screen पे ओपन किया तो मैं इस फीचर को इनेबल नहीं कर सकता। ये देखिए, ये वाला जो फीचर है कि एक एप्लीकेशन से दूसरी एप्लीकेशन में जाने वाला, ठीक है, यानी कि मैं यहाँ से एक एप्लीकेशन से दूसरी एप्लीकेशन के अंदर कुछ इस प्रकार से स्विच नहीं कर सकता। तो गाइस अगर आपको भी ये दोनों फीचर्स एक साथ में चाहिए तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। यानी कि गाइस हमारी आज के इस वीडियो का जो दूसरा magisk modules है वो सिंपली वर्क ये करता है कि आपके डिवाइस के अंदर जो पिल बार है उसको रिमूव भी कर देगा और इसी के साथ साथ में आप एक एप्लीकेशन से दूसरी एप्लीकेशन के अंदर भी जा पाओगे। तो गाइस हमारे दूसरे magisk modules को यूज़ करने के लिए सिंपली सबसे पहले आपको हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है। आपको हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ये वाला magisk modules देखने को मिलेगा, इंप्रेसिव गेस्चर वाला। गाइस आपको सिंपली इसे डाउनलोड करके क्या करना है, आपको अपने मैजिस्क को ओपन करना है। मैजिस्क को आप जैसे ही ओपन कर ले तो आपको नीचे जो मॉड्यूल का ऑप्शन देखने को मिलता है आपको सिंपली उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद आपको इंस्टॉल फ्रॉम स्टोरेज के ऑप्शन पे जाना है और ये वाला जो हमारा दूसरा magisk modules है आपको सिंपली इसे इंस्टॉल कर लेना है, जो कि मैं आपको करके दिखा देता हूँ कुछ इस प्रकार। गाइस जैसे आपके डिवाइस में ये वाला magisk modules सक्सेसफुली इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाए, सबसे पहले आपको पावर अप बटन प्रेस करना है, उसके बाद में आपको पावर डाउन बटन प्रेस करना है, इसके बाद आपको फिर से अप बटन प्रेस करना है, इसके बाद आपको फिर से डाउन बटन प्रेस करना है। और गाइस ये मैं आपको बता दूं मेरी कस्टमाइजेशन है, आपको यहाँ पर सिंपली लिखा देखने के लिए मिलता है कि आपको किस प्रकार क्या कस्टमाइजेशन करनी है। आप अपने आप पढ़कर वॉल्यूम अप और डाउन बटन को प्रेस कर लेना, उसके बाद आपको अपने डिवाइस को सिंपली रिबूट टू सिस्टम कर देना है।
अब गाइस आपका जो डिवाइस है वो रिबूट होने में दो से तीन मिनट लगाएगा, आप थोड़ा वेट कीजिएगा और वेट करने के बाद मैं आपको बताता हूँ कि आपको क्या कुछ अपने डिवाइस में डिफरेंस देखने के लिए मिलेगा। लेकिन अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। गाइस जैसे कि आप सभी अपने स्क्रीन पे देख सकते हो हमारा डिवाइस सक्सेसफुली रिबूट हो चुका है। अब आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले अपने डिवाइस में किसी भी एप्लीकेशन को ओपन करना है। जैसे कि मैं Telegram की एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूँ। अब आपको क्या करना है, आप सबसे पहले तो देखिए आपका जो पिल है वो रिमूव होके आपकी जो एप्लीकेशन है वो full screen पे आ चुकी है। इसी के साथ आपकी जो रिसेंट एप्लीकेशन है आप उसके अंदर यहीं से जा सकते हो, जैसे कि आप सभी अपने स्क्रीन पे देख सकते हो। तो गाइस अगर आप अपने डिवाइस में किसी भी एप्लीकेशन को full screen के अंदर यूज़ करना चाहते हो और जो रिसेंट एप्लीकेशन के अंदर जाने वाला फीचर है उसको भी यूज़ करना चाहते हो तो आपको एक बार full screen गेस्चर वाला जो ये मैजिस्क मॉडल है उसको यूज़ जरूर करना चाहिए। अगर आपको हमारा दूसरा मैजिस्क मॉडल अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अगर अच्छा नहीं लगा तो चलिए अब हम बात करते हैं हमारे तीसरे मैजिस्क मॉडल के बारे में। गाइस हमारी आज के इस वीडियो का जो तीसरा मैजिस्क मॉड्यूल है उसका नेम है M I U I home Magisk module. ये सिंपली क्या करता है, आपके डिवाइस में एक लॉन्चर इनेबल कर देता है जिसके अंदर आपको iOS जैसे रिसेंट पैनल देखने को मिलते हैं, जैसे कि आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो, यानी कि फुल एप्पल की कॉपी। इसी के साथ साथ में आपको जो आपका लॉन्चर है उसकी सेटिंग्स के अंदर काफ़ी सारे लॉन्चर्स की सेटिंग्स देखने को मिलते हैं। मैं आप सभी को दिखा देता हूँ, ये देखिए हमें एक दो सेटिंग्स नहीं, यहाँ पे कितनी सारी सेटिंग्स देखने को मिलती है। जैसे कि मैं आप सभी को कंपैरिजन करके भी दिखा देता हूँ। ये मेरा डिवाइस है बिना मैजिस्क मॉड्यूल वाला। आप एक बार स्टॉक सेटिंग्स को देखिए, चलने से पहले ख़त्म हो गई, लेकिन यहाँ पर देखिए आपको कितनी सारी सेटिंग्स देखने के लिए मिलती है। इसी के साथ साथ में मैंने जो आपको बताया कि जो रीसेंट बार है वो एप्पल जैसा देखने को मिलता है, इसी के साथ में काफ़ी सारी एनिमेशन के ऑप्शन भी आपको देखने को मिलते हैं। अगर आपको फुल सेटिंग्स के बारे में जानना है कि इस मैजिस्क मॉडल के अंदर आपको क्या कुछ सेटिंग्स देखने को मिलते हैं तो आप इस वाली वीडियो को देख लीजिए, इसका लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा। लेकिन गाइस मैं आपको बता देता हूँ कि इस मैजिस्क मॉडल का आपको यूज़ कैसे करना है। आपको सबसे पहले आपको हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, जिसके अंदर आपको ये वाला मैजिस्क मॉडल देखने के लिए मिल जाएगा एम आई यू आई होम। फिर आपको क्या करना है, आपको अपना जो मैजिस्क है उसको सिंपली ओपन करना है। मैजिस्क ओपन करने के बाद मॉड्यूल के सेक्शन पे जाना है, इंस्टॉल फ्रॉम स्टोरेज के ऑप्शन पे जाना है और जो मैंने आपको मैजिस्क मॉड्यूल दिया है एम आई वाई वाला उस पर सिंपली क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा कि आपका डिवाइस एम आई वाई 13 वाला है या फिर 14 वाला। तो जो भी बटन आपके लिए लिखा हो आपको सिंपली उसे प्रेस करना है। जैसे मैंने वॉल्यूम डाउन किया, इसके बाद आपका डिवाइस पोको का है या फिर रेडमी का, तो आपको उसे भी सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपके डिवाइस में ये वाला मैजिस्क मॉडल सक्सेसफुली इंस्टॉल हो जाएगा, तो आपको सिंपली रिबूट टू सिस्टम कर देना है। रिबूट टू सिस्टम करने के बाद गाइस मैंने अभी अभी आपको जितनी भी सेटिंग्स दिखाई मेरे डिवाइस में लॉन्चर के अंदर, वो सारी सेटिंग्स आपके डिवाइस में भी इनेबल हो जाएगी और आप अपने डिवाइस में काफ़ी सारी एनिमेशंस को यूज़ कर पाओगे। तो गाइस अगर आपको इस लॉन्चर का full review देखना है तो आप इस वाली वीडियो को देख लीजिएगा, इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा।
बाकी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको आज की वीडियो कैसी लगी। अगर आपको इस वीडियो का दूसरा पार्ट चाहिए यानी कि सेकंड पार्ट, तो आप मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। बाकी अगर आपको magisk modules अच्छे लगे हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मेरे मोटिवेशन के लिए नीचे कमेंट करना मत भूलना। तो गाइस चलिए अब मिलते हैं हमारे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टाटा बाय बाय।